हाँ हेलो डियर स्टूडेंट्स ये मैं मेरे नेटिव विलेज के एक फार्म से मल्टी क्रॉपिंग का एक और वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ और आपको भेज रहा हूँ ताकि आपको बेसिक कंसेप्ट समझ में आ जाए, ठीक है? मल्टी क्रॉपिंग बोलते हैं to harvest more than one crop from one particular farm in one year period ठीक है? तो अब ये मुमकिन कैसे बनता है? ये मॉडर्न agriculture का पार्ट है और मॉडर्न agriculture से ही ये मुमकिन हुआ है कि इंडिया की आबादी three fold three times increase होने के बाद भी अब sufficient food vegetables and all agri products का जो सप्लाई है, वो कंट्री को सफिशिएंटली मिल रहा है, ठीक है? तो यहाँ देखो, ये एक कॉटन का फार्म है। कॉटन बोलते हैं कैश क्रॉप आपको पता ही है। तो यहाँ देखें आप कॉटन का ये फार्म है। इसमें कॉटन ऑलरेडी हार्वेस्ट भी हो रहा है, आप देख रहे हैं। और ये कॉटन का जो क्रॉप है, ये फार्म में लगाया गया था मई जून में राइट जून में इंडिया में आपको पता है मानसून शुरू होता है। तो जून में लगाया गया था, यानी ये अब ऑलमोस्ट क्रॉप कॉटन का रेडी हो रहा है। और एक दो महीने में ये कॉटन हार्वेस्ट कर लिया जाएगा पूरा, राइट? यानी ये क्रॉप फिर रिमूव कर लिया जाएगा कॉटन का। अब इम्पोर्टेंट देखो, ये दूसरी रो में यहाँ टूअर, जिसे हम pulses, it is one of the pulses, food crops बोलते हैं। ये टूअर का दूसरी रो, एक रो कॉटन की है जो अब हार्वेस्ट हो चुका है और पाँच साल छः, पाँच महीने छः महीने पुराना क्रॉप है। अब ये हार्वेस्ट होके रेडी हो जाएगा और इसको रिमूव कर दिया जाएगा ये कॉटन वाली रो को। लेकिन बीच में टूअर जो आप देख रहे हैं वो छोटे प्लांट्स हैं, ये लगाए गए थे अभी दो महीने पहले। अब इम्पोर्टेंट देखो आप, ये कॉटन का क्रॉप हार्वेस्ट होके अर्न कर लिया जाएगा, उसके इमीडिएटली बाद ये जो टूअर का क्रॉप है वो रेडी हो जाएगा, रेडी होना शुरू हो जाएगा। यानी कॉटन हार्वेस्ट कर लिया गया नवंबर, दिसंबर और जनवरी के तीन महीने में, लगाया गया था मई जून में, और अब टूअर लगाई गई बीच बाद में यानी कि सितंबर में, और ये हार्वेस्ट की जाएगी मार्च अप्रैल में। आप समझ गए? तो एक क्रॉप एक ही साल में यही फार्म से आप देखें कॉटन का भी क्रॉप हार्वेस्ट हुआ और टूअर यानी कि पल्सिस का भी क्रॉप हार्वेस्ट होगा। ये एक रो कॉटन की जो पुरानी है, रेड मैच्योर हो चुकी है, एक क्रॉप, एक रो जो है दूसरी एक ही फार्म में ये टूअर की है, आप देखें दूर तक, राइट। और आप बैकग्राउंड में जो ये नॉइज़ देख रहे हो, आवाज़ आ रही है टक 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 करके, ये डीजल पंप सेट चल रहा है। ये मुमकिन कैसे बना? एक ही फार्म पहले <clears throat> आज से 40-50 साल पहले <clears throat> सॉरी, जब agriculture बुलॉक एंड ऑक्शन से होता था, यानी हल और बैल से होता था, तब ये मुमकिन था ही नहीं।
क्योंकि Green revolution से ये मॉडर्न agriculture में हुआ क्या कि अब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल agriculture में भी शुरू हुआ। यानी ट्रैक्टर, ट्रैक्टर्स का इस्तेमाल, मशीनरियों का इस्तेमाल, पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स का इस्तेमाल, इरिगेशन, वाटरिंग का इस्तेमाल, राइट। और ये सबसे ये agriculture मॉडर्न बना है इंडिया का और पूरे, पूरी दुनिया का। और इससे ही इतनी ज़बरदस्त बढ़ती आबादी को भी जो है एग्री प्रोडक्ट्स की सप्लाई सफिशेंटली मिल रही है, ठीक है। तो मैं मानता हूँ ये वीडियो से आपको multi-cropping का कंसेप्ट और मॉडर्न agriculture का थोड़ा आइडिया आएगा। Okay, thank you.